हाई गाईज विल्कम बैक टू मैं चैनल तो कैसे है आप सबई हो आप सब ठीक होंगे गाईज आज मैं आपको एक न्यू और इंट्रेस्टिंग कहानी दिखाने जा रही हूँ बट आगे बढ़ने से पहले आप अगर हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटा फट से सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि यहाँ पर आपको इंट्रेस्टिंग कहानी देखने को मिलती है और मिलती रहेगी माया आज मेरा तबियत बहुत खड़ाव है जंगल से लकरी लेकर आती हूँ लकरी कार्टे कार्टे में ठक गई हूँ जाकर बैठ जाती हूँ हाँ इतना रात हो गया मुझे जल्दी जल्दी घर पहुचना है दादी दो मेरे बिना खाना भी नहीं खाती है बेटी इतने रात तक उस जंगल में क्या गर रही थी तेरे लिए मैं तो फिकर करते करते मरे जाओंगी तुझे पता नहीं जंगल का रास्ता रात के लिए कितना खतरनाग होते है ओ दादी में लकरी कार्टे कार्टे ठक गई थी इसलिए इतना रात हो गया आपर फिकर मत करिये चलिए हम दोनों मिलकर अब खाना बनाते हैं हाँ बेटी चल चल हम दोनों मिलकर अब खाना बना लेते हैं ऐसे डायन बनके मैं अरतब तक भटकूँ मुझे कोई इंसन चाहिए उसका खून पीकर में उसका रूप ले लोंगी और इस दुनिया में घूमोंगी गिरोंगी नाचोंगी गांगी बबा आज तो बहुत मेहनत हुआ मेरा लक्री काटे काटे में ठक गई अभी मैं घर ने जाओंगी थोड़ा दे यहाँ पर बैठोंगी फिर चली जाओंगी ये खुब सुरत लड़की यहाँ पर क्या कर नहीं है हाँ मैं इसका खून पी जाओंगी पहले मैं अपना रूप मदब मूँ उसके बाद उसके पास जाओंगी वरना हाँ से निकल जाओंगी अरे बेटी रास्ता भटक गई हो क्या इतनी रात को इस जंगल में क्या कर रही हो ने ने दादी मैं यही पास वाली गाओं में ही रहती हूँ लक्री काटने आये थी लक्री काट्ते काट्ते ठक गई हूँ इसलिए सोचा थोड़े देर यहाँ पर बैट जाओ मैं कुस दर बादे चली जाओंगी चलो तो फिर मेरा घर चलो मैं बहुत अच्छा अच्छा पकवान बनाती हूँ खाना खा के घर चली जाना चक चक तो तुम्हारा थकावाट भी दूर हो जाएगा ने ने दादी मेरी दादी ना मेरे लिए घर में इंतेजार कर रही होगी मैं अगर जब नहीं आऊंगी वो खाना नहीं खाएगी मैं यहां रोद आती हूँ मैं एक दिन आपके घर में खाना खा कर जाऊंगी ये लड़की तो मेरे जान में फस गई इसके बाद कुछ दिनों में ही मैं इसका खून पीकर इसके तरह दिखने लग जाऊंगी बेटी नजाने मेरा मन में क्या सब अजीव अजीव खयाल आ रहा है तु आज लकडी कटने मत जा ओ मेरी प्यारी दादी आज में यूही जाऊंगी और यूही आ राऊंगी और उसके बाद मैं आपसे कहानी सुनूंगी बहुत दिन हो गया आपने मुझे कहानी नहीं सुनाया जा जा तब जल्दी जा देर मत करना लक्री तो आज काटना हो गया और अभी बहुत सवेरा भी है आज मैं उस दादी के घर जाओंगी उसने मुझे बताई थी कि वो बहुत अच्छा अच्छा पकवान मनाती है मुझे बहुत भूग भी लग रहा है दादी का घर कहा है यही तो मुझे नहीं पता जाकर ढूनती हूँ यही कही होगी ओ दादी ओ बुडी दादी कहा हो तुम अरे लगता है ओ लड़की मुझे आवाज दे रही है यह मौका मुझे गवाना नहीं चाहिए जल्दी जल्दी बुडी बन जाओ अरे बेटी आओ इस घर में आओ तुम सही नास्ता पनी आई हो मुझे पता था तुम आज आओगी इसलिए मैं तुम्हारे लिए खीर बनाई हूँ हाँ हाँ जल्दी चलिए मुझे खीर बहुत पसंदे और मुझे भूग भी लग गया है दादी आप कहां चली गई मुझे बहुत डर लग रहा है जल्दी बाहार आईए नहीं तो मैं अब ही घर चलती हूँ और नहीं आओंगी ए लड़की तु कहां भाग रही है रे हाँ तु मेरा शिकार है और मैं एक डायन हूँ डायन अमावस की रात में मैं तेरा खून पीकर तेरा तरे बन जाओंगी खुपसूरत तु तब तक मेरे घर में कदीमा बन कर रहेगी कदीमा अब मुझे इंसान बनने से कोई नहीं रोग सकता दादी कोई मुझे बचाओ दादी मुझे बचाओ कोई मुझे इस डायन से बचाओ मैं तो एक कदीमा बन गई हूँ अब मुझे कौन पहचानेगा है बगवार मेरी पोती कहा चली गई कहा गई जंगल में उस दिन कितने बार मना की थी मजजा मजजा है बगवार कोई मेरी मदद करो मेरी पोती को ढून दो उफो आज का दिन तो मुझे नसीब से मिल गया बहुत सारा लकडिया मुझे मिल गई है एक काम करूँगा आधा अपना पास रखूँगा और बाकी लकडिया बाजार में बेचके पैसा कमा लूँगा कोई मेरा आवास सुनो मुझे बचाओ इस डायन से मुझे बचाओ ये क्या? ये लड़की की आवास? मुझे क्यों लग रहा है कोई लड़की मदद के लिए चीक रही है और आवस पास में तो कुछ मुझे दिख भी नहीं रहा है बहुत अंदेरा है मुझे कोई बचाओ कोई मेरा मदद करो नहीं अब मुझे आगे जाकर देखना ही पड़ेगा कौन चिल्ला रहा है मुझे इस लड़की का मदद करना ही पड़ेगा मैं कदीमा के रूप में एक लड़की हूँ मेरा आवाज सुनो मुझे कोई बचाओ अड़े यहाँ पर तो काफे सारे कदीमा है तुम इस में से कौन सी कदीमा हो और तुम यहाँ पर आई कैसे मैं एक डायन के चंगुल में फसकर यहाँ पर आ गई मुझे इस डायन ने कदीमा बना दिया और कुछ दिन बाद वो मुझे खा जाएगी आप मुझे इंसान बना दीजिए और इस डायन से बचाए मैं आपको कैसे बचाओ मेरे को तो कोई तर्कीब भी नहीं पता और मुझे लगते वो डायन के साथ साथ एक जादूगर्णी भी है इस कुफा के अंदर एक लोटा है उसमें थोड़ा पानी है आप वो पानी मेरे उपर छीट दीजिए मैं फिर से इंसान बन जाऊंगी मगर अभी नहीं अभी आप छुप जाएए वो डायन आने ही वाली होगी और दो दिन बाद ही अमावस की रात है और मैं तुझे अमावस की रात में ही खा जाऊंगी और मैं तेरी तरह देखने लगूंगी ए डायन तुने बहुत इंसान जानोर का नुखसान पहुचाया है अब तेरी बाड़ी तु कौन खेट की मूली है रे मैं तेरा मौध हुओ मैं नहीं चौणगी मैं नहीं चौणगी मैं तेरा मौध हुँए क्या हुआ उस डायन का अब ठीक तो है न तुम जिन्ता मत करो अब सब ठीक हो गया उस पाक पानी से वो डायन भस्म हो गई अब तुम भी ठीक हो जाओगे पहले जैसे अरे मैं ठीक हो गई मैं फिर से पहले जैसा हो गई आपका लाख लाख शुकर आप पहले मुझे मैं दादी का पास लेके चलिए वो बहुत परिशान होगी मैं तीन दिन से लापता हूँ हाँ जल्दी चलो इस जगा से इस जगा में ज़्यादा देर रुकना ठीक नहीं होगा आज हमारी कहानी की नाम थी एक थी डायन तो यह कहानी आप सबको कैसी लगी गाईस हमें कमेंट में बताना अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना हमारे इस चैनल को सस्क्राइब कर देना बेल आइकन और में प्रेस कर देना और गाइस अगर आप सबके मन में भी कोई कहानी देखने का दिल कर रहा है तो आप लोग मुझे करमें में बता रहा हम जल्द से जल्द उस कहानी को अपलोट करने के कोशिश करेंगे थैंक यू